हेलो माई फूड़ीज तो आज हम बनाएंगे जीरे वाले बिस्केट वो भी घर पर कम मेनत में, कम बज़ट में और कम टाइम में तो बिना किसी देर के बिस्मले पड़ते हैं और रेस्पी की तरफ चलते हैं सो लेस्केट स्टाट इट सबसे पहले हमें चाहिए मेल्टेट गी तो यहां पर मैंने 4 टी स्पून भर कर मेल्टेट गी लिया है ठीके और अब हम इसमें एड़ करेंगे हाफ कप पाउंडर शुगर शुगर को एड़ करने के बाद हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे तो बिसमल्यारमान रहिम साथ साथ आपने पढ़ते ही जाना है ठीके तो थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और देन हम इसमें एड़ करेंगे वन पिंच ओफ साल्ट इसको भी मिक्स कर देंगे और इसको भी साथी साथ मिक्स कर देंगे इसके साथ ठीक है हमने इसको थोड़ा सा ही बीट करना है ज्यादा हमने इसको बीट नहीं करना चीनी गी के साथ अच्छे तरीके से मेल्ट हो चुकी है तो अब हम इसमें एड़ करेंगे चलें जी अब हम इसको भी अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे चलें जी अब हम इसमें एड़ करेंगे एक गदद अंडा तो अंडे को डालने के बाद आपने अगें इसको भी अच्छे तरीके से बीट कर लेना है सारी चीज़ें आपने एक एक करके डालनी है और इसको अच्छे तरीके से बीट करते जाना है अंडर डालने के बाद आपने अराउंड इसको 5-7 मिनिट तक बीट करना है ठीके ताकर यह थोड़ा सा फलफी हो जाए ज्यादा हमने इसको फलफी नहीं करना ज्यादा कुछ मेनत नहीं लगने वाली इस पर तोड़ा सा ही हम इसको बीट करेंगे तो यह दिखे अंडर को मैंने 5-7 मिन तक अच्छे तरीके से बीट कर लिया है और अब हम इसमें एड़ करेंगे मेदा तो मेदे को आपने अच्छे तरीके से शनी में शान कर फिर ही यूज़ करना है तो इसको तोड़ा सोड़ा सो डालते जाएंगे और अच्छे तरीके से मिक्स करते जाएंगे मेदा हम यहाँ पर तक्रीबर 1.5 कब यूज़ करेंगे हमने इसका जिसे डो तयार करते हैं वैसे ही हमने इसका डो तयार कर लेना है चलेंजी बीटर को साइट पे कर दिया है और अब हम इसको हाथों की हेल्प से डो की शेप दे दे देंगे ठीके यानि कि इसका डो सा तयार कर लेंगे ज्यादा हमने इसको गुनना नहीं है बस थोड़ा सा ही हमने इसको गुनना है ताके डो की शेप में आ जाए तो अलहम्दलिल्ला डो हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है चलें इसको बाउल में से निकाल लेते हैं और इसका एक बोल सा तयार कर लेंगे चलें जी अब हम इसको अच्छे तरीके से रूलिंग पैन की हेल्प्स के साथ बैल लेंगे जैसे हम रोटी को बैल जाएं से आपने वैसे इसको बैलना है पर रोटी से थोड़ा सा इसको मोटा रखना है आप सबसे एक रिक्वेस्टी के विडियो को आप लास तक देखा करें और रस्पीशी लगे तो लाइक भी जरूर कर लिया करें आपके एक लाइक से अगर किसी के चेहरे पर मसकाना सकती है तो वाइ नोट तो जल्दी से एक लाइक कर दें और एक प्यारा सा कॉमेंट भी आपने लाजमी करना है तो यह देखें मैंने इसको अच्छे तरीके से मैंने सोरी मेरी सिस्टर ने मेरी सिस्टर बना रही है आज की रेसिपी तो मेरी सिस्टर ने इसको अच्छे तरीके से बैलिया है और अब हम इसको कुकी की शेप दे देंगे याना के बिस्केट की और ना ही ज्यादा मोटा बस आपने इतना ही रखना है चलें अब इसको बेक के से करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ तो इनको हम बेक करेंगे पतीले में ठीक है आपके पास ओविन का होना लाज़ भी नहीं है तो पतीले में हमने एक शोटी सी प्लेट रखती है और पतीले को हमने अच्छे तरीके से प्री हीट कर लिया था यानि के पास प्लेट के लिए हमने इसको आँच पर रखती है था मीडियम सी आँच पर और इसको गरम कर लिया था बिसकेट को जब हमने ट्रे में लगया था प्लेट में लगया था तो हमने प्लेट को अच्छे त मेरी के से बैक हो चुके हैं मैं आपको चेक करवाती हूं एक तोड़के भी दिखाती हूं कि हमारे बिस्केट कितने ख़स्ता और क्रिस्पी बने हैं यह देखें आप देख सकते हैं कि यह कितने मज़े के बने हैं तो आपने इस रेस्पी को जरूरू ट्राय करना है रेस्पी वाफ वाची अफिछ वाच्छ वाचि आव यॉ अव्यॉ